गांव के चाउमीन। गांव में चाउमीन का चलन अभी अच्छे से नहीं आया था, लेकिन सुरेश शहर से चाउमीन बनाना सीख कर गांव में ठेला लगाता है।
अरे ये केचुआ है क्या भैया? कैसे खाया जाता है?
<laughs> अरे नहीं नहीं, ये चाउमीन है। चाउमीन शहर में खाया जाता है।
कितने की दे रहे हो सुरेश?
दस रुपए की प्लेट भरकर। तभी वहां शहर से पढ़ा एक लड़का आता है। जरा एक प्लेट चाउमीन तो देना। सुरेश उसे चाउमीन देता है। उसे चाउमीन खाता देख गांव वाले भी उससे चाउमीन ले लेते हैं और खाने लगते हैं।
अरे वाह सुरेश भैया, कमाल की बनाए हो। दो प्लेट मेरे बच्चों के लिए भी पैक कर दो।
बस फिर क्या था, सुरेश का ठेला लगता है और चाउमीन खरीदने वालों की लाइन लग जाती है। तभी वहां से गांव का साहूकार होकर गुजरता है।
और ये क्या भीड़ लगी है, लगता है झगड़ा हो गया है गांव में। चलूं मैं भी तो मजे ले लूं। <laughs> अरे कहाँ है इतनी भीड़ लगी है यहाँ, लड़ाई हो गई है क्या?
अरे साहूकार साहब, ना ना ना, कोई लड़ाई ना हुई है। ये तो सुरेश की दुकान है चाउमीन की। हम लोग चाउमीन खाने आए हैं, आप भी खाइए ना। साहूकार चाउमीन खाता है और सुरेश की तरफ देखता है, जो सारे दिन के पैसे गिन रहा होता है।
अरे सुरेश, क्या लागत है इस काम की?
अरे साहूकार जी, आप अब आए हैं तो ये पूरे दस हजार रुपए ले जाइए, जो पिछले साल शहर जाने से पहले आपसे लिए थे ना। <laughs> लागत तो क्या कहे, जो आपने दिया था उसी में सीखा भी है और दुकान भी खोल ली। <laughs>
अरे पैसे इतने जल्दी क्या जरूरत थी?
कैसे जरूरत नहीं थी साहूकार जी, इतना मोटा ब्याज कहाँ से भरते। साहूकार को अब सुरेश की दुकान को हड़पने की लालच आ जाती है।
नाना करते ये सारे दिन में पाँच सौ रुपए कमा ही लेता है। अरे गांव में ये ऐसे ही कमाता रहा तो कहीं ब्याज का काम ना शुरू कर दे। अरे भैया, कोई ना कोई जुगाड़ तो करना पड़ेगा।
अब साहूकार घर आ जाता है और अपनी बीवी को सारी बात बताता है।
हाँ जी, ये तो मैंने भी सुना है कि सुरेश के हाथ की चाउमीन नहीं खाई तो कुछ नहीं खाया।
अरे हाँ हाँ, सही ही कहते हैं, मैं अभी खा कर ही आ रहा हूँ। अरे भाग्यवान कितना अच्छा हो ना, अगर वो पैसा हम लोगों को मिल जाए, क्यों?
हैं? हाँ वो तो है, लेकिन कैसे? हम लोगों को तो चाउमीन बनाना आता ही नहीं है।
साहूकार और उसकी बीवी अब रोज चुपके से सुरेश के घर जाते हैं और खिड़की से उसे चाउमीन बनाते देखते। अब क्या था, दोनों को चाउमीन बनाना आ जाता है। फिर एक रोज,
और सुरेंद्र, तुझे साहूकारनी ने बुलाया था, बोल रही थी कि बेटे के जन्मदिन में दस किलो चाउमीन का ऑर्डर देना है, बना दोगे ना?
अरे हाँ हाँ साहूकार जी, मैं जरूर बना दूंगा। कब देना है घर में दस किलो चाउमीन?
अरे वो तो तू घर आकर पता कर लेना, मैं नहीं बता पाऊंगा।
ठीक है, शाम को काम निपटा कर आ जाता हूँ। सुरेश साहूकार के घर जाता है, लेकिन वहां मियाँ बीवी मिलकर उसे बंधक बना लेते हैं।
अरे मुझे क्यों बांध रखा है, मुझे छोड़ दो। <laughs> आज से तेरा ठेला मैं लगाऊंगा और बहुत सारे पैसे कमाऊंगा।
साहूकार एक आदमी को सुरेश की निगरानी में लगा देता है और वहां से चला जाता है। अगले दिन।
अरे साहूकार जी, आप कब से चाउमीन बेचने लगे और अपना ये सुरेश कहाँ गया?
अरे वो तो शहर गया है, उसका कोई काम निकल आया था, बोल रहा था कि जब तक वो ना आए तब तक मैं ही उसके ठेले का काम कर दूं। पैसे भी तो बहुत उधार ले रखे थे उसने, लगता है कर्जा भरने के डर से भाग गया है।
अरे पर वो तो बोल रहा था कि उसने सारा कर्जा उतार दिया है, और वो क्यों भागेगा, इतना तो कमा रहा था।
अरे मुझे क्या पता, अरे चाउमीन खाना है तो बोलो, नहीं तो भागो यहाँ से।
अरे हाँ हाँ दे दो दे दो, अब तो चाउमीन खाना पूरे गांव के लोगों के लिए आदत ही बन गया है, ना खाओ तो नींद ना आए। <laughs>
हाँ हाँ तो लो और निकालो पचास रुपए।
पचास रुपए क्यों? सुरेंद्र तो दस रुपए में देता था।
अरे वो पागल था, मैं थोड़ी ना हूँ।
गांव वाले जिनको चाउमीन की लत लग गई थी वो करते भी क्या?
दे दो और ये लो पचास रुपए।
लेकिन फिर साहूकार उन लोगों को प्लेट में थोड़ी सी चाउमीन रख देता है।
अरे ये क्या, पैसे पांच गुना ज्यादा और चाउमीन बस इतनी सी। अरे साहूकार साहब, भगवान से तो डरो।
बस फिर क्या था, साहूकार की मन मर्जी चलने लग जाती है और गांव वाले करते भी क्या। एक रोज।
मुझे तो लगता है कि सुरेश को साहूकार ने मार डाला होगा, क्योंकि उसका काम इतना अच्छा चल रहा था, फिर वो क्यों जाता, और वो भी साहूकार के हवाले दुकान करके। ना बाबा ना।
अगले रोज।
<laughs> भाग्यवान देखो तो जरा, इस सुरेश भी ना कितना पागल था। जिस काम से वो ज्यादा पैसे बना सकता था उससे इतने कम पैसे छाप रहा था। पचास रुपए प्लेट में भी गांव वाले खूब खा रहे हैं चाउमीन।
हाँ जी, और जितने में वो लोगों को दस प्लेट खिलाता था, <laughs> भर भर कर हम लोग उतने में बीस प्लेट बना रहे हैं, क्यों जी?
वहीं सुरेश रोज भगवान से मांगता कि बस एक बार वो किसी तरह वहां से निकलने में कामयाब हो जाए, लेकिन उसकी हर कोशिश नाकामयाब होती। फिर एक दिन,
अरे भाग्यवान, ऐसा कुछ करो कि चाउमीन बनाने का खर्चा आधा हो जाए, जिससे हम लोगों को और मुनाफा हो।
ना जी, मुझे तो कोई तरकीब ना सूझ रही।
अरे सुनो, एक काम करते हैं, चाउमीन बनाने में जो सब्जी लगती है वो मंडी में लेने तुम देर रात चली जाना। तब तक वो सारी सड़ी गली सब्जी जो दुकानदार वहीं फेंक जाते हैं वो उठा कर ले आना फ्री में। <laughs>
अरे वाह जी वाह, आप तो बहुत समझदार हैं जी। बीवी वैसा ही करती है, लेकिन अब लोग चाउमीन खाते तो मुंह बनाकर। फिर एक बार,
अरे राम राम राम, ये पेट में दर्द काहे हो रहा है?
हाय रे हाय, मेरा भी पेट दर्द के मारे फटा जा रहा है। सभी को शक हो जाता है कि उन लोगों को चाउमीन खाने से ही ये बीमारी हो गई है। वहीं दूसरी तरफ जो आदमी सुरेश की निगरानी कर रहा था वो सो रहा होता है और मौका देखकर सुरेश वहां से भाग जाता है। सुरेश गांव वालों के पास जाकर उन्हें सब कुछ बता देता है। बस अब क्या था, साहूकार के घर पुलिस पहुंच जाती है।
चलो, तुमने गांव के लोगों को खराब सब्जी वाली चाउमीन खिलाकर बीमार किया और सुरेश को बंधक बनाया, तुम्हें इसीलिए हम गिरफ्तार कर रहे हैं।
साहूकार को पुलिस ले जाती है और फिर अगले दिन से सुरेश का ठेला गांव के बाजार में लग जाता है, जहां अब पहले से ज्यादा भीड़ होती है।